नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार।
प्रधानमंत्री Narendra Modi ने शनिवार को एनुअल एनसीसी पीएम रैली में परेड की सलामी ली। इस मौके पर संबोधित करते हुए PM Modi ने कहा कि इस साल देश पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। कल कर्तव्य पथ पर हमने देखा कि यह सेलिब्रेशन महिला केंद्रित था। हमने दुनिया को दिखाया कि भारत की बेटियाँ कितना अद्भुत काम कर रही हैं। हमने दिखा दिया कि भारत की बेटियाँ हर क्षेत्र में नई ऊंचाइयाँ हासिल कर रही हैं। इंदौर में ई रिक्शा अब तय रूट पर ही चलेंगे। इसके लिए ट्रैफिक पुलिस एवं आरटीओ द्वारा तेईस रूट प्रस्तावित किए गए हैं। इन रूट्स को अंतिम रूप देने की कार्यवाही तथा आवंटन की प्रक्रिया जल्द ही पूरी की जाएगी। इसे लेकर शनिवार को कलेक्ट्रेट में बैठक हुई। बैठक में जल संसाधन मंत्री Tulasiram Silawat, सांसद Shankar Lalwani, मेयर पुष्यमित्र भार्गव, कलेक्टर आशीष सिंह सहित अन्य अधिकारी और जनप्रतिनिधि मौजूद थे। बैठक में बताया गया कि शहर के ट्रैफिक सुधार के लिए तेजी से प्रयास किए जा रहे हैं। इंदौर शहर के पश्चिमी क्षेत्र में ट्रैफिक सुधार के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब एयरपोर्ट थाने से 60 फीट रोड चौराहा होते हुए बांगड़दा रोड तक सड़क का चौड़ीकरण व निर्माण किया जाएगा। शनिवार को इसे लेकर मेयर पुष्यमित्र भार्गव ने इस रोड का निरीक्षण किया। यहाँ 300 मीटर लंबी तथा 100 फीट चौड़ी सड़क का निर्माण होगा। लैंड फॉर जॉब्स मामले में लालू परिवार की मुसीबत बढ़ती दिख रही है। रेलवे में जमीन लेकर नौकरी देने के मामले में दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने बिहार की पूर्व सीएम राबड़ी देवी, उनकी बेटी मीसा भारती, हेमा यादव और अन्य आरोपियों को समन जारी किया है। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने ईडी की चार्जशीट पर संज्ञान लेते हुए सभी आरोपियों को 9 फरवरी को अदालत में पेश होने को कहा है। आगामी लोकसभा चुनाव की बीजेपी ने तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह रविवार को तेलंगाना जाएँगे। वह वहाँ हैदराबाद, करीमनगर और महबूबनगर में तीन प्रमुख बैठकों में हिस्सा लेंगे। भाजपा सूत्रों ने शनिवार को बताया कि शाह दोपहर डेढ़ बजे महबूबनगर लोकसभा क्षेत्र की चुनाव प्रबंधन समिति की बैठक में भाग लेंगे। इसके बाद शाम चार बजे करीमनगर की मतदान केंद्र समिति की बैठक करेंगे। मुंबई में स्थित एशिया के सबसे बड़े स्लम धारावी में लोगों को रीडेवलपमेंट के तहत फ्लैट देने के लिए अडानी ग्रुप की कंपनी अगले महीने यानी फरवरी से डेटा और बायोमेट्रिक्स इकट्ठा करना शुरू करेगी। इसमें करीब 10 लाख लोगों की डिटेल्स कलेक्ट की जाएगी। कंपनी इसके जरिए उन लोगों की पहचान करेगी जिन्हें फ्री में घर देना है। एक जनवरी सन 2000 के पहले से रह रहे सभी लोगों को इसमें फ्री में मकान दिया जाना है, जबकि जो लोग 2000 से 2011 के बीच आकर यहाँ बसे हैं उन्हें इसके लिए कीमत चुकानी होगी। जनवरी के आखिरी सप्ताह में मध्य प्रदेश में बारिश का ट्रेंड है। इस बार भी मौसम ऐसा ही रहेगा। हालाँकि तेज बारिश की जगह बूंदाबांदी ही होगी, वो भी जबलपुर संभाग के जिलों में। 28 व 29 जनवरी को बूंदाबांदी होने का अनुमान है। वहीं भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, उज्जैन में पानी गिरने की संभावना अभी नहीं है।
इंदौर में सीजन की रवानगी के दिनों में तापमान में फिर से इजाफा होने लगा है। पिछले दिनों रात का तापमान पाँच दिनों तक 10 डिग्री सेल्सियस के नीचे चला गया था, लेकिन दो दिनों से इनमें दो डिग्री का इजाफा हुआ है। मौसम वैज्ञानिकों का अनुमान है कि अगले एक से दो दिनों में दिन और रात के तापमान में इजाफा होगा। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।